गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम करने जा रहे हैं अपनी worksheet number 58 subject maths class tenth, हमारी डेट 20 नवंबर के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने पिछले वर्कशीट में सरफेस एरियाज पढ़े थे कुछ सॉलिड्स के, जिसकी हमने बहुत सारी, जैसे कॉन है या हमारा हेमिस्फेयर है, सिलेंडर है, तो उनको कॉम्बिनेशन से हमने उनका सरफेस एरिया निकाला था। तो आज उन सॉलिड्स के कॉम्बिनेशन से हम उनकी वॉल्यूम निकालने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको वॉल्यूम पता होनी चाहिए सबकी। जैसे वॉल्यूम होती है क्यूबॉइड की, length multiply breadth multiply height. Volume of cube क्या होती है, क्यूबॉइड में क्या होता है, देखो ये जो फेस होते हैं, जो ये सारे सरफेस होते हैं, क्या होते हैं, रेक्टेंगल होते हैं, ठीक है। क्यूब में सारे स्क्वायर होते हैं, मतलब सारी साइड्स बराबर होती हैं। तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब क्या होता है, ए क्यूब, मतलब साइड का क्यूब, एक जो साइड है उसका cube, A multiply A multiply A. Volume of cone क्या होता है, one by three pi r square h. R square, R क्या है रेडियस, और एच क्या है हमारी हाइट। उसके बाद है volume of cylinder. Volume of cylinder क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। और वॉल्यूम ऑफ स्फीयर क्या होता है, four by three pi r cube. ये सब जो फॉर्मूलेज हैं ये आपको लर्न होने चाहिए, टिप्स पे होने चाहिए कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। अब देखो आपके लिए एक एक्टिविटी है, आपको क्या करना है, count the number of cubes in the magic cube. ये आपका जो मैजिक क्यूब होता है ना, आपने देखा होगा इसको फोल्ड करके हम एक कलर के एक तरफ लगा देते हैं। तो इस मैजिक क्यूब में कितने क्यूब्स हैं, ये जो बॉक्सेस हैं ये कितने क्यूब्स हैं, ये आपको निकालना है। Cube of three multiply three multiply three, कौन से क्यूब्स जिसकी जो साइड है वो कितनी हो, three multiply three multiply three, ठीक है। और आपको क्या करना है, second activity, cut twenty circles of radius two centimetre. आपको ट्वेंटी सर्कल्स काटने हैं छोटे छोटे जिसकी रेडियस दो सेंटीमीटर है, and put them vertically to form a cylinder, और उनको एक के ऊपर एक आपको रखना है ताकि एक सिलेंडर बन जाए, ठीक है। उसके बाद आपको निकालना है find pi r square multiply twenty, क्योंकि पाई आर स्क्वायर क्या होता है, पाई आर स्क्वायर तो एरिया होता है सर्कल का, और ट्वेंटी क्या है, ट्वेंटी हमने सर्कल जो कट करे थे उनको एक के ऊपर एक रखा, ठीक है। उसके बाद आपको वो फाइंड आउट करना है। ये दो एक्टिविटी हैं जो आपको करके देखनी है अपने घर पे। अब देखो एग्जाम्पल्स हैं कुछ, एग्जाम्पल सोल्व करेंगे पहले हम, उसके बाद अपने क्वेश्चंस पर आएंगे। सबसे पहले हमारा एग्जाम्पल नंबर वन है, find the volume of five pencils. आपके पास फाइव पेंसिल्स दी गई हुई हैं, आपको उनका वॉल्यूम निकालना है विद बेस ऑफ रेडियस, जिसका बेस क्या है वन पॉइंट फाइव है, रेडियस कितनी है आपकी वन पॉइंट फाइव है, और सिक्स सेंटीमीटर लॉन्ग है, मतलब हाइट कितनी है सिक्स सेंटीमीटर। तो आपको निकालना क्या है, height of the conical part is, height आपको दी गई है कितनी, जो कॉनिकल पार्ट है देखो ये तो आपका सिलेंडर है, ठीक है। तो सिलेंडर की जो ये नीचे है, नीचे वाला पार्ट है, ये सिक्स सेंटीमीटर है हाइट, और जो आपका कोन है, ये ऊपर कोन है, इसकी हाइट है वो थ्री सेंटीमीटर। तो टोटल हाइट कितनी होगी, थ्री ये है और सिक्स ये है, तो नाइन हो गई टोटल, ठीक है। अब देखो आपको निकालना क्या है? वॉल्यूम इसका। तो रेडियस कितनी है आपके पास? 1.5 1.5 को मैं ऐसे लिख सकती हूँ। पॉइंट काट दो, नीचे आ गया टेन। तो इसको फाइव के टेबल से कट कर सकते हैं। फाइव के टेबल में फिफ्टीन आता है थ्री पे, टेन आता है टू पे। तो मेरा आ गया थ्री बाई टू। तो मैंने यहाँ लिखा है थ्री बाई टू सेंटीमीटर, ठीक है। रेडियस को मैंने लिख दिया three by two centimetre. Height क्या है? Six centimetre. हाइट आपको सिक्स सेंटीमीटर दी हुई है। हाइट वन है ये, ये हाइट वन है। और हाइट टू कितनी है? हाइट है आपकी सेकेंड थ्री सेंटीमीटर। अब आपको वॉल्यूम निकालना है फाइव पेंसिल्स का, ऐसी फाइव पेंसिल्स है। तो देखो जो एक वॉल्यूम का, एक पेंसिल का जो वॉल्यूम होगा उसको फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे तो फाइव पेंसिल्स का निकलाएगा। तो हम क्या करेंगे, volume of five pencils is equal to five multiply five क्यों मल्टीप्लाई किया? क्योंकि फाइव पेंसिल्स थी। Five multiply volume of pencil. अब वॉल्यूम ऑफ पेंसिल कैसे निकालेंगे? देखो आप फिगर में देखो, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर नीचे वाले हिस्से का वॉल्यूम निकाल दो, प्लस वॉल्यूम ऑफ कोन, नीचे जो आप, जो ऊपर आपका कोन है वॉल्यूम ऑफ कोन निकाल दो, वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर, नीचे जो ये आपका पिंक कलर दिख रहा है ना आपको, ऑरेंज के नीचे जो पिंक कलर है ये हेमिस्फीयर है, इस वॉल्यूम का हेमिस, इसका हेमिस्फीयर का वॉल्यूम निकाल दो। तो इन तीनों, तीनों को जब हम ऐड कर देंगे तो पूरी पेंसिल का वॉल्यूम निकलाएगा। तो चलो देखो five multiply volume of cylinder क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. वॉल्यूम क्या है यहाँ पर सिलेंडर का निकाल रहे हैं तो हाइट सिलेंडर की लेंगे, ये हाइट क्या थी, एच वन थी, ठीक है, हाइट ऑफ सिलेंडर। तो मैंने लिखा pi r square h one plus में वॉल्यूम ऑफ कॉन, ये क्या है आपका कॉन, कॉन में क्या होता है आपका volume one by three pi r square h two, one by three pi r square h two. अब ध्यान से देखना है आपको, ये क्या है एच टू, ये जो हाइट है ये क्या है एच टू है, ये एच वन थी और ये एच टू हाइट है। अब आते हैं वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर। हेमिस्फीयर का वॉल्यूम क्या होता है two by three pi r cube. तो इस जो ये वॉल्यूम जो आपका फॉर्मूला इसके अंदर अब हम वैल्यू पुट कर देंगे। तो देखो वैल्यू कैसे, वैल्यू कैसे पुट करेंगे हम, उससे पहले हम क्या करते हैं, जो पाई आर है ना, सब में पाई आर है उसको कॉमन ले लेते हैं। यहाँ पे पाई आर है, यहाँ पाई आर है, यहाँ पाई आर है, इसको बाहर ले लेते हैं कॉमन, ठीक है, पाई आर स्क्वायर को। तो पाई आर स्क्वायर अगर बाहर कॉमन आ गया तो अब देखो यहाँ अंदर क्या बचा एच वन, यहाँ क्या बचा वन बाई थ्री और एच टू, इधर बचा टू बाई थ्री और एक आर बचा, क्योंकि आर स्क्वायर हमने आर स्क्वायर बाहर निकाला है, ठीक है। अब देखो अब हम वैल्यू पुट करेंगे, पाई क्या होता है twenty two by seven r square, r अभी हमने क्या नीचे यहाँ पे दिखा, दिखाती हूँ मैं आपको, अभी हमने थ्री बाई टू निकाला था, तो r square three by two multiply three by two. उसके बाद जो एच वन है वो क्या है six, h two one by three, h two क्या है, एच टू है हमारा ये ऊपर वाली height three, one by three multiply three और two by three multiply r क्या है हमारा थ्री बाई टू, ठीक है। अब यहाँ से देखो जो कट हो रहा है उसको कट कर दो। टू से टू कट हो गया, थ्री से थ्री कट हो गया, ठीक है, इधर बचा वन। यहाँ पर भी देखो इधर थ्री से थ्री कट हो गया तो इधर भी बचा वन। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पर आपका सिक्स है तो इधर क्या हो गया सिक्स। तो अंदर जो ब्रैकेट है, इस ब्रैकेट में क्या बचा six plus one plus one. बाहर अब ये आपको सोल्व करना है, इसको जब आप सोल्व करोगे, कुछ कट हो रहा है तो उसको कट कर दो, टू से हमारा कट होता है ट्वेंटी टू इलेवन पर, ठीक है, बाकी कुछ कट नहीं हो रहा तो सेवन टू ज़ा कितना होता है फोर्टीन, और ऊपर अगर आप करोगे इलेवन फाइव ज़ा fifty five, fifty five multiply यहाँ पर आप सिक्स करोगे तो यहाँ पे और भी कुछ कैंसिल हो रहा है, तो मतलब आपका सॉल्यूशन जो होगा इसको सॉल्व करने के बाद आ जाएगा नाइन्टी नाइन बाई फोर्टीन। अब देखो तो इसको सॉल्व करने के बाद यहाँ पे फाइव आपका बाहर आ जाएगा, यहाँ पे देखो सिक्स है, थ्री मल्टीप्लाई थ्री कितना होता है नाइन, और ट्वेंटी टू यहाँ पे कैंसिल हो गया था, बचा था इलेवन, तो eleven multiply nine ninety nine, और ये जो फाइव है इसको मैंने बाहर अलग से रखा हुआ है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे नाइन्टी नाइन बाई फोर्टीन या ये अंदर क्या हो गया six plus one plus one हो गया एट और मल्टीप्लाई में फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे इसको सॉल्व करने के बाद मल्टीप्लाई करने के बाद आपका आंसर आएगा eight eighty two eighty two point eight five centimetre cube. ये हो गया एग्जाम्पल वन। अब देखो एग्जाम्पल नंबर टू पे आते हैं हम। एग्जाम्पल नंबर टू क्या है, आपको एक मेडिसिन कैप्सूल है, ये दिख रहा है आपको एक कैप्सूल है, किसकी शेप में, सिलेंडर की शेप में, दो हेमिस्फेयर है एंड्स पे, ठीक है। जो लेंथ है एंटायर कैप्सूल की, एंटायर कैप्सूल की जो लेंथ है वो है फोर्टीन एम एम, ठीक है। And the diameter is of the capsule, पूरी जो लेंथ है उसकी लंबाई है पूरे कैप्सूल की फोर्टीन एम एम है, और डायामीटर है जो वो कितनी है फाइव एम एम। डायामीटर है तो उसकी जो रेडियस क्या होगी, इसका हाफ हो जाएगा फाइव बाई टू, जिस जो यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, वॉल्यूम निकालनी है, फाइंड इट्स वॉल्यूम। तो कैसे निकालेंगे वॉल्यूम, देखो जो हाइट है सिलेंडर की वो कितनी है। अब आपको क्या दिया है, ये पूरी हाइट आपको दी थी, पूरी हाइट आपको दी थी पूरे कैप्सूल की। सिलेंडर कितना है, इतना हिस्सा सिलेंड्रिकल है, बाकी सेमी सर्कल है, तो मैं सिलेंडर की हाइट निकाल लूँगी अलग से। कैसे निकालूंगी, पूरे हिस्से में से क्या करूँगी मैं, फोर्टीन में से माइनस कर दूंगी क्या, ये और ये हिस्सा, क्योंकि ये हिस्सा क्या नहीं है, सिलेंडर के अंदर नहीं है, ये सेमी सर्कल में आ जाता है, ठीक है, हेमिस्फेयर में आ जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, ये हिस्सा और ये हिस्सा क्या है, रेडियस है, ठीक है। तो रेडियस है तो अब देखो ये क्या है, पूरी जो डायमीटर है वो कितनी है, फाइव है, तो ये हाफ और हाफ मिला के, हाफ और हाफ मिला के पूरी डायमीटर ही बन जाएगी। तो मैंने फोर्टीन में से फाइव को माइनस कर दिया, डायमीटर को माइनस कर दिया, तो कितना आ गया, fourteen minus five nine M M. उसके बाद जो रेडियस है सिलेंडर की वो क्या होगी, ये आपकी डायमीटर फाइव थी तो रेडियस क्या होगी, फाइव का आधा फाइव बाई टू, और रेडियस ऑफ हेमिस्फीयर भी वही होगी, ठीक है। हेमिस्फीयर की भी रेडियस कितनी है, फाइव बाई टू है। अब वॉल्यूम निकालना है कैप्सूल का, तो क्या होगा, मैं क्या करूँगी, सिलेंडर का वॉल्यूम निकाल लूँगी, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर प्लस में वॉल्यूम ऑफ बोथ हेमिस्फीयर, जो दोनों हेमिस्फीयर है उनका वॉल्यूम, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ बोथ हेमिस्फीयर। तो मुझे पता है कि जो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर वो क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है, और वॉल्यूम ऑफ बोथ हेमिस्फीयर कैसे निकलेगा, हेमिस्फीयर का वॉल्यूम होता है two by three पाई आर क्यूब. अब दो हेमिस्फेयर है तो मैंने दो से मल्टीप्लाई कर दिया। तो यहाँ से देखो इसमें कुछ कॉमन है, यहाँ से पाई आर स्क्वायर और यहाँ से भी पाई आर स्क्वायर क्या ले लिया मैंने, बाहर ले लिया कॉमन, तो पाई आर स्क्वायर इधर आ गया। तो यहाँ सिर्फ बचा एच और यहाँ क्या बचा, यहाँ पे टू मल्टीप्लाई टू नीचे थ्री, ठीक है, मतलब क्या बचा फोर बाई थ्री और आर स्क्वायर बाहर कॉमन आया था, यहाँ पे आर क्यूब है तो एक आर भी बच जाता है, तो मैंने यहाँ पर भी क्या लिख दिया, एक आर लिख दिया, ठीक है। तो अब इसके अंदर वैल्यूज पुट कर देंगे। पाई क्या होता है twenty two by seven, R square, R क्या है फाइव बाई टू, तो फाइव बाई टू का square five by two multiply five by two, और जो हाइट है, हाइट आपकी नाइन थी, ठीक है, फोर बाई थ्री मल्टीप्लाई में जो आपकी रेडियस है फाइव बाई टू, ठीक है। इसको सॉल्व कर लोगे, अंदर क्या हो जाएगा आपका नाइन है, प्लस में इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो आपका आएगा टेन बाई थ्री, ठीक है। अब क्या करना है, यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर आएगा आपका two seventy five by fourteen. तो इसको मल्टीप्लाई करने के बाद आपका जो आंसर आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, one nine six, sorry nineteen point six four plus में twelve point three three, total करोगे तो thirty one point nine seven M M cube, ठीक है। मतलब जो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर है और वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेयर उनको ऐड कर दोगे तो ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, thirty one point nine seven M M cube. Basic क्या है देखो, आपको अगर ये फॉर्मूला पता लग गया ना मुझे कौन सा फॉर्मूला लगाना है, उसके बाद तो बस कैलकुलेशन है, वैल्यू, उसके बाद तो बस आपको मल्टीप्लाई और डिवाइड करना है। तो मेन तो आपको ये पता होना चाहिए कौन सा फॉर्मूला लगेगा और किस तरीके से लगेगा, ठीक है। ये हो गया एग्जाम्पल नंबर टू। अब हम चलते हैं हमारे एग्जाम्पल नंबर थ्री पे। एग्जाम्पल नंबर थ्री में क्या है देखो, आपको eight centimetre long cylindrical tank दिया हुआ है, ठीक है, having four centimetre high conical shape. एक टैंक है आपके पास, एक टंकी है ये रही सिलेंड्रिकल, जिसकी जो हाइट है वो कितनी है एट सेंटीमीटर, उसके ऊपर एक कोन शेप का ये टेंट है जिसकी जो हाइट है वो कितनी है फोर सेंटीमीटर है, और जो रेडियस है आपको दी हुई है बेस की रेडियस है थ्री सेंटीमीटर, तो वही रेडियस इसी की होगी, ठीक है। तो आपको निकालना है वॉल्यूम ऑफ द टैंक, इस टैंक की वॉल्यूम निकालनी है। तो हाइट ऑफ कोन, कोन की हाइट है फोर सेंटीमीटर और सिलेंडर की हाइट है एट सेंटीमीटर, ठीक है। कोन ऊपर है, इसकी हाइट फोर है और सिलेंडर की एट है। रेडियस कितनी है, रेडियस आपको थ्री सेंटीमीटर दी हुई है। तो वॉल्यूम ऑफ टैंक क्या होगा, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर प्लस में वॉल्यूम ऑफ कोन, है ना। पूरी जो टंकी है इसमें क्या है, एक सिलेंडर है और एक कोन है, तो इन दोनों की वॉल्यूम निकाल लेंगे तो पूरी टंकी की वॉल्यूम निकल जाएगी। तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, ये हाइट वन ले ली मैंने और इसको हाइट टू ले ली, एच वन लिख दिया यहाँ पे हाइट सिलेंडर की। उसके बाद वॉल्यूम ऑफ कोन क्या होता है, one by three pi r square h, height two ले ली मैंने, ठीक है। अब देखो यहाँ पर भी क्या होगा, कॉमन आ जाएगा मेरा pi r square, pi r square common ले लिया बाहर, अंदर क्या बचा अब, अंदर बचा एच वन और इधर क्या बचा एच टू और वन बाई थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे pi twenty two by seven है, आर का स्क्वायर थ्री मल्टीप्लाई थ्री, क्योंकि आर थ्री है, three multiply three, H one क्या है आपकी हाइट एट है, प्लस में one by three H two, one by three H two की हाइट क्या है? फोर है। ठीक है, बस अब आपको कैलकुलेशन करनी है। तो आप जब इसको कैलकुलेट करोगे तो आपका आंसर लास्ट में आएगा two fifty four centimetre cube. ठीक है, ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर थ्री। अब हम चलते हैं हमारे क्वेश्चंस जो आज हमें गिवन है, जो हमें खुद करने हैं। Try how many cubes of edge two centimetre can be made out of a solid cuboid of dimension sixteen twelve ten centimetre. Hint के लिए आपको दिया भी हुआ है कि नंबर ऑफ क्यूब्स निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड को वॉल्यूम ऑफ क्यूब से डिवाइड करना पड़ेगा। तो देखो क्वेश्चन समझते हैं पहले। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर वन। उसने पूछा, ध्यान से सुनो, कि कितने क्यूब्स हैं जिनकी साइड दो सेंटीमीटर है वो हम बना सकते हैं एक क्यूबॉइड से जिसकी लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट इतनी दी हुई है। क्यूबॉइड की लेंथ, ब्रेड्थ, हाइट इतनी है, इस, इस क्यूबॉइड में से हमें दो सेंटीमीटर के क्यूब निकालने हैं, कितने निकाल सकते हैं? तो देखो सॉल्यूशन है आपका, ये छोटा सा आंसर है बिल्कुल, देखो कितना छोटा है ना। देखो इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले आपके पास लेंथ दी हुई है, ब्रेड्थ दी हुई है, हाइट दी हुई है क्यूबॉइड की। लेंथ है sixteen centimetre, breadth twelve centimetre और हाइट है टेन सेंटीमीटर। तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब क्या होता है हमें, वॉल्यूम ऑफ क्यूब हमारा होता है एज का क्यूब, साइड का क्यूब, और एज कितनी का होना चाहिए, टू का, है ना, टू सेंटीमीटर की जो साइड है वो होनी चाहिए क्यूब की। तो दो का क्यूब ये हो गया हमारा volume of cube. Volume of cuboid क्या होता है, length multiply breadth multiply height, इन तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, sixteen multiply twelve multiply ten. ठीक है, तो नंबर ऑफ क्यूब्स क्या होंगे, हिंट में हमें दिया हुआ था कैसे निकलेंगे, जब हम वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड को वॉल्यूम ऑफ क्यूब से डिवाइड कर देंगे। तो वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड तो ये है हमारे पास, और वॉल्यूम ऑफ क्यूब ये है टू का क्यूब, है ना, मल, मल, मतलब two multiply two multiply two. तो यहाँ से देखो टू से सिक्सटीन को काट दो, टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर टू को ट्वेल्व से काट दो, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, और फिर टू को टेन से काट दो, टू फाइव ज़ा टेन। तो क्या आया, एट सिक्स फाइव हमारा बचा। तो सिक्स फाइव ज़ा कितना होता है, थर्टी होता है, और eight multiply thirty two forty. तो एन कितने होंगे, क्यूब्स कितने, टू फोर्टी क्यूब्स बनेंगे। तो ये हो गया हमारा सोल्यूशन नंबर वन। ठीक है, अब हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर टू पे। देखो क्वेश्चन नंबर टू क्या दिया हुआ बेटा आपको, आपको दिया है कि एक सॉलिड है, शेप किस शेप का, कोन शेप का, दिख रहा है आपको ये कोन है, कोन शेप का आपका एक सॉलिड है जो एक हेमिस्फीयर पे खड़ा है। ठीक है, एक हेमिस्फीयर पे, ये नीचे है hemisphere with a common base, इनका बेस क्या है, कॉमन है, एक ही है, of radius equal to one centimetre, जिसकी रेडियस कितनी है, ये जो रेडियस है हेमिस्फीयर की वन सेंटीमीटर है, और जो हाइट है कोन की वो रेडियस के इक्वल है, रेडियस के इक्वल है मतलब रेडियस वन सेंटीमीटर है, तो जो कोन है उसकी हाइट भी कितनी होगी, वन सेंटीमीटर। तो हमें निकालना है वॉल्यूम ऑफ सॉलिड। तो वॉल्यूम ऑफ सॉलिड कैसे निकालेंगे, देखो ये भी बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन है, दिखने में स्टेटमेंट बड़ी है, स्टेटमेंट देख के नहीं डरना, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है आपको? वॉल्यूम ऑफ़ सॉलिड कैसे निकाल सकते हैं हम? इस वॉल्यूम ऑफ़ कोन में अगर मैं वॉल्यूम ऑफ़ हेमिस्फीयर को ऐड कर दूँ तो क्या निकल जाएगा मेरा वॉल्यूम ऑफ़ सॉलिड? ये निकल जाएगा। तो देखो वॉल्यूम ऑफ़ कोन क्या होगा? One by three pi r square h, ठीक है? और वॉल्यूम ऑफ़ हेमिस्फीयर क्या होता है? Two by three pi r cube. यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो। One by three pi r क्या है? रेडियस कितनी है? वन है। तो रेडियस वन का स्क्वायर, हाइट कितनी है? हाइट भी वन है। ये रेडियस हो गई कोन की, हाइट भी कितनी है? वन है। उसके बाद टू बाई थ्री पाई, मैं पाई की वैल्यू भी रख नहीं रही हूँ क्योंकि ये हम लास्ट में, क्योंकि कॉमन है दोनों में, अगर हमें रखने की ज़रूरत पड़ेगी तो लास्ट में रख लेंगे और अगर नहीं पड़ेगी तो एज इट इज़ भी रख सकते हैं। अब देखो तो यहाँ पे आर क्यूब क्या है? वन है, तो वन का क्यूब कर देंगे। तो यहाँ से देखो क्या बचा बेटा यहाँ पे? वन मल्टीप्लाई वन तो वन होता है, ऊपर क्या बचा? सिर्फ पाई बचा, क्योंकि वन से मल्टीप्लाई करना है तो ऊपर सिर्फ पाई बचा। और इधर भी, इधर सिर्फ टू पाई बचा, क्योंकि वन का क्यूब तो वन ही होता है, सिर्फ टू पाई बचा, ठीक है। और नीचे दोनों में थ्री है, नीचे आपका थ्री है तो क्या आ जाएगा? एलसीएम हमारा थ्री ही आएगा। तो पाई प्लस टू पाई कितना होता है? थ्री पाई। नीचे क्या है आपका? ये नीचे, सॉरी बेटा यहाँ पाई लिखा है मैंने, इसको आप थ्री कर लेना, ठीक है, इसको आप थ्री कर लेना। यहाँ पे नीचे थ्री है तो थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो क्या आंसर आ जाएगा आपका? पाई सेंटीमीटर क्यूब आंसर आ जाएगा। इसको आप पाई को ट्वेंटी टू बाई सेवन भी लिख सकते हो या फिर इतना भी छोड़ सकते हो, ये ध्यान रखना है। ये हो गया आपका, ये हो गया आपका आंसर नंबर टू। क्या ध्यान रखना है आपको? नीचे मैंने यहाँ गलती से जो पाई किया है इसको आपको थ्री कर लेना है, ठीक है, ये आपको ज़रूर इसको करेक्शन कर लेनी है। थ्री पाई बाई थ्री हो जाएगा आपका पाई सेंटीमीटर क्यूब। तो ये दो क्वेश्चंस आज आपकी वर्कशीट में गिवन थे। आई होप आपको अच्छे से दोनों क्वेश्चन समझ में आ गए हैं। कोई भी डाउट है बेटा पूरी वर्कशीट में आपको, तो कमेंट सेक्शन में आप हमसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you and have a great day.